फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप लोगों को स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही अच्छा मिठाई की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। लेफ्ट ओवर शुगर सिरप से आप ये मिठाई बना सकते हैं और ये मिठाई खाते खाते पेट भर जाएगा लेकिन मन नहीं भरेगा। तो फ्रेंड्स, ये शुगर सिरप से बनता है। आपके घर में गुलाब जामुन, रसगुल्ला सब कुछ आता है, तो आप उसके जो सिरप बच जाता है, चाशनी बच जाता है, तो उसी से आप बना सकते हैं। आप सबसे पहले पनीर बना लीजिए घर पे, या तो आप बाज़ार से पनीर लेके आ सकते हैं। देखिए, पनीर का छोटा-छोटा टुकड़ा काट लीजिए और छोटा-छोटा टुकड़ा काटने के बाद जो चाशनी बचा हुआ है आपका, उसको पहले बॉयल कर लीजिए और बॉयल करने के बाद ये छोटे टुकड़े में कटा हुआ पनीर डाल दीजिए और उसको चलाते रहिए। चलाते चलाते आपको वो चाशनी सूख जाएगा एकदम। फिर ये पनीर का मिठाई बन जाएगा। आप इसको थोड़ा सा गीला गीला चाशनी के तरह रख सकते हैं और नहीं तो एकदम ही ड्राई कर दीजिए इसको, तो वो भी खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरह से आप जो बचा हुआ शुगर सिरप है उसको आप यूज़ में ला सकते हैं और आपका मिठाई भी बन जाएगा। बहुत टेस्टी मिठाई बनता है। तो देखिए, इस तरह से आपको फ़ोटो में दिख रहा है, इस तरह से मिठाई बनेगा और बच्चे भी इसको पसंद करते हैं, बड़े भी पसंद करते हैं और खाने में आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। एक बार ट्राई तो करके देखिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़, और लाइक और शेयर भी इस मिठाई को करिए अपने दोस्तों के साथ और अच्छा से मिठाई बना के खाइए और एंजॉय कीजिए। Thank you.